केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah दो दिन के दौरे पर Rajasthan पहुंचे, जहां दौरे के पहले दिन उन्होंने Jaisalmer में बॉर्डर पर तैनात जवानों का जोश बढ़ाया और तनोट माता मंदिर पहुंचे, जहां उन्होंने विधि विधान से पूजा की। तनोट राय मंदिर के पुजारी ने मंत्रोच्चार के साथ Amit Shah की पूजा संपन्न कराई और उनके हाथ में रक्षा सूत्र बांधा। पाकिस्तान के साथ 1965 और 1971 की लड़ाई में दुश्मनों ने इस मंदिर को नुकसान पहुंचाने की कोशिश की थी, लेकिन ऐसी मान्यता है कि तनोट माता के असर से मंदिर को खरोच तक नहीं आई और दुश्मनों को भी मुंह की खानी पड़ी थी, जिसका जिक्र गृह मंत्री ने अपने ट्वीट में किया। मंदिर में पूजा के बाद उन्होंने बॉर्डर पर तैनात बीएसएफ जवानों से मुलाकात की। इस दौरान गृह मंत्री ने बीएसएफ अधिकारियों से बॉर्डर पर सुरक्षा हालात की जानकारी ली।
एक अलग अलग कार्ड दिया जाएगा और वो कोई भी अस्पताल में जाकर वो कार्ड को स्वैप कर कर अपने परिजनों का और खुद का इलाज कर सकते हैं किसी भी प्रकार की बीमारी के लिए।
इतना ही नहीं, वो भारत पाकिस्तान बॉर्डर पर मौजूद रोहतास पोस्ट पर गए, जहां उन्होंने बॉर्डर का जायजा लिया।
कुल मिलाकर जवानों का जोश हाई करने के लिए और दूसरी चीज यह है कि आधारभूत सुविधा जो है, आधारभूत सुविधा वह वह भारत पाकिस्तान सीमा की इस महत्वपूर्ण जगह पर बहुत ज्यादा मजबूत रहे।
Jaisalmer दौरे पर केंद्रीय मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत भी Amit Shah के साथ मौजूद रहे। sau baatKiEkBaat यह कि कुछ दिनों पहले भी गृह मंत्री Amit Shah अपने जम्मू कश्मीर दौरे पर भारत और पाकिस्तान सीमा पर गए थे और वहां तैनात जवानों को उन्होंने उनसे मुलाकात की थी, उनकी हौसला अफजाई की थी और इसी कड़ी में इस बार वो Jaisalmer में भारत पाकिस्तान सीमा पर पहुंचे और सुरक्षा हालात की पूरी जानकारी ली, समीक्षा की। गृह मंत्री को अपने बीच देखकर जवानों का जोश हाई रहा। इस मौके पर गृह मंत्री ने एक ऐलान किया कि सीएपीएफ जवानों के लिए एक ऐसा कार्ड दिया जाएगा जिससे वो अपना और अपने घर वालों का इलाज देश के किसी भी अस्पताल में करा सकेंगे।